किंग खान यानी कि शाहरुख खान को बड़े पर्दे पर देखने के लिए चार साल के बाद दर्शक बहुत ही ज़्यादा उत्सुक लग रहे हैं और उसी उत्सुकता के बीच में कल इसका टीजर रिलीज कर दिया गया और जिस टीजर को लोगों ने भर भर के प्यार दिया, बट वहीं कुछ हेटर्स आज भी मौजूद हैं जो ये कह रहे हैं कि ये टीजर था कॉपी, यानी कि हर एक इसका जो सीन है वो कॉपी किया गया है, इसका जो डायलॉग है वो कॉपी किया गया है। तो चलिए जानते हैं वो कौन है और क्यों इस चीज़ को वो कॉपी कह रहे हैं और क्या सच में ऐसा कुछ कॉपी वाला सीन लग रहा है। बट मैं आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर देना चाहता हूँ और इस टीजर ने क्या एक रिकॉर्ड ब्रेक किया है, क्या एक रिकॉर्ड बनाया है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। मतलब 24 घंटे में टोटल कितना इसने व्यूज इकट्ठा किए हैं, कितने लाइक्स पाए हैं, सब कुछ जानते हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है इस वीडियो में, तो प्लीज वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए और comment में जरूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा pathaan का टीजर। बाकी बढ़ते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों आप सबको ये चीज तो पता होगी कि ये जो pathaan फिल्म है यह वाई आर एफ की तरफ से है और ये Y F, Y R F यानी कि यश राज फिल्म की तरफ से जो यूनिवर्स क्रिएट किए जा रही है, यानी कि वॉर जैसी फिल्में उसमें है, टाइगर जिंदा जैसी फिल्में, अब pathaan को यानी कि किंग खान को भी इसको उसमें इंक्लूड किया जा रहा है, तो उस यूनिवर्स की यह फिल्म है। बट दोस्तों वहीं पे लोगों को जो कहना है, एक तरफ इतना ज्यादा लोगों को टीजर पसंद आया कि मतलब पागल ही हो गए। कल वैसे भी शाहरुख खान का बर्थडे था और ऐसा इससे बड़ा गिफ्ट शाहरुख खान मुझे नहीं लगता अपने फैंस को कोई दे सकते हैं। तो जिस तरह से उनका लुक था उसको काफी प्यार दिया गया, पूरे के पूरे टीजर को काफी प्यार दिया। बट बहुत सारे लोग आज भी मौजूद हैं यार जो इस चीज को क्रिटिसाइज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये जो टीजर है ये कॉपी किया गया है, पूरा का पूरा सीन टू सीन कॉपी है। तो क्या कॉपी कह रहे हैं उस पर बात करते हैं। तो दोस्तों कुछ लोग कह रहे हैं कि धूम थ्री से इसको कॉपी किया गया है, यानी धूम थ्री के कुछ सीन्स थे उससे कॉपी किया गया है। कुछ कह रहे हैं इसका जो फाइट वाला सीन है यानी कि जो ट्रक वाला सीन है उस चीज को वॉर मूवी से कॉपी किया गया है। कुछ लोग कह रहे हैं कि टाइगर जिंदा है से कुछ डायलॉग्स कॉपी किए गए हैं और कुछ लोगों का कहना है कि संजू मूवी से भी इसके जो डायलॉग्स हैं वो कॉपी किए गए हैं। और भी बहुत सारी चीजें और कुछ कुछ कैप्टन अमेरिका की पुरानी फिल्में हैं वहां से लोगों ने कॉपी किया है। तो ये ये चीजें बोली जा रही हैं और मतलब वो बस फैलाए जा रहे हैं कि किस तरह से एस आर के के नाम पे या फिर pathaan मूवी को किस तरह से फ्लॉप किया जाए, किसी भी बॉलीवुड फिल्म को फ्लॉप किया जाए। क्योंकि दोस्तों ये कौन से गैंग है, ये है बाइकॉट गैंग। क्योंकि बाइकॉट गैंग को अभी कोई मुद्दा नहीं मिला है इस टीजर से जिससे कोई धर्म के ऊपर सवाल उठाया जा सके, कोई धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाया जा सके। तो अब दोस्तों वो ये कर रहे हैं कि वह बता रहे हैं कि भैया ये जो टीजर है वह कॉपी किया गया है, मतलब हेट फैलाने से मतलब है। बाइकॉट होता है तो बाइकॉट के नाम से फैला देंगे, अगर ऐसे फैलता है तो ऐसे फैला देंगे। और एस आर के भी ऐसे कोई एस आर के ने अभी कोई अपडेट भी नहीं दी है, ना ऐसा कोई स्टेटमेंट रहा है उनका पूरी जिंदगी में कि जिसे अब वो बाइकॉट कर सके कि नहीं भैया इसने हमारे धर्म को हेट फैलाया है। तो इस तरह से कारण इस फिल्म को लोग बहुत ज़्यादा हैं जो लोग कॉपी कह रहे हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है, कोई कॉपी वॉपी नहीं है, सबका एक अपना फ्रेम होता है और सर दिखाने का तरीका होता है, तो वैसा ही दिखाया जाएगा और जो जिस तरह से दिखाने में अच्छा लगेगा उसको उसी तरह दिखाना चाहिए, मुझे भी लगता है। तो चलिए दोस्तों उनकी तो बात हो गई, वो तो कुछ भी करते रहेंगे, मुझे नहीं लगता कि वाई आर एफ को मतलब ज़्यादा चिंता करने की जरूरत है या फिर शाहरुख खान को चिंता करने की जरूरत है, क्योंकि उनके फैंस जो हैं पूरी दुनिया में फैले हुए हैं और वह बहुत ही तहे दिल से उन्हें प्यार करते हैं। तो बाकी बताते हैं आपको क्या रहा इस टीजर का क्योंकि टीजर को सच बताऊं तो बहुत सारे लोगों ने पसंद किया और भर भर के इस टीजर को प्यार देने के बाद अगर मैं आपको बताऊं तो 24 घंटे में जो टोटल व्यूज इसे हिंदी लैंग्वेज से मिले हैं वह है 17 मिलियन, यानी कि 17 मिलियन जो व्यूज हैं इसने 24 घंटे में पार कर दिए हैं, जो कि एक रिकॉर्ड तो नहीं है, बट हाँ रिकॉर्ड के मामले में एक चीज़ जरूर दर्ज होती है, वह है इस वीडियो में लाइक, इस टीजर पे लाइक, इस टीजर पे लाइक जो मिले हैं 1.1 मिलियन 24 घंटे के अंदर अंदर मिल चुके हैं, जो कि अपने में एक रिकॉर्ड है। ऐसा कोई भी बॉलीवुड फिल्म के टीजर को अभी तक इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला है। जहां मैं सच बताऊं तो 1.7 मिलियन था आदि पुरुष का, जिसको कितने सारे व्यूज़ के बाद इतना लाइक मिला और डिसलाइक भी इस फिल्म वीडियो में बहुत ज़्यादा थे। पर टीजर को मैं सच बताऊं pathaan के बिल्कुल भी डिसलाइक नहीं किया गया और इसे सब लाइक कर रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा है। और अगर comment के सेक्शन आप खोलेंगे तो एस आर के की धूम मची हुई है इस पूरे के पूरे टीजर वाले comment बॉक्स पे। बाकी मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऐसा कोई खास रिकॉर्ड इसने नहीं तोड़ा है, क्योंकि दोस्तों इसका जो प्रमोशन था या फिर इसकी जो अनाउंसमेंट थी ऐसे कुछ खास तरीके से नहीं की थी। फैंस को काफ़ी लोग को अभी भी नहीं पता होगा कि pathaan का टीजर आ चुका है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो अपनी लाइफ में बिजी होते हैं, कुछ कर रहे होते हैं, तो उनको नहीं पता है, उन्होंने यूट्यूब नहीं खोला होगा। पर दोस्तों जिन जिन ने लोगों ने देखा है, जहां जहां जिस जिस प्लेटफॉर्म में रिलीज किया गया उस जगह पर ट्रेंड कर रहा है pathaan का टीजर, तो उसके लिए इतना काफ़ी है यार। मुझे लगता है कि pathaan का टीजर बहुत बेहतरीन था, बहुत अच्छा काम किया, माना रिकॉर्ड नहीं तोड़ा कोई बात नहीं, बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड दिख रहे हैं ना सारे के सारे टूटने वाले हैं जब pathaan की मूवी रिलीज होने वाली है। क्योंकि दोस्तों 25 जनवरी को ये फिल्म आने वाली है और 25 जनवरी का मुझे बेसब्री से इंतजार है, आपको भी बेसब्री से इंतजार होगा, तो इंतजार करते हैं। और किंग खान को जब 4 साल बाद बड़े पर्दे पर हम देखेंगे तो उम्मीद है बहुत ही ज़्यादा अच्छा अनुभव होने वाला है। तो आपको क्या लगता है आप comment में जरूर मेंशन करिएगा और बताइएगा आपको pathaan का टीजर भी कैसा लगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।